अध्याद्मी जीवन की दैनी खुराग सुन रहे हमारे सारे प्रिष्ट रोताओं को, प्रमेश्पर के प्रिभग्द गर्म को, प्रभिष्ट मसी के नामे प्यार भराज है मसी की सुपर बातम और सबोधैं के थे हुए हम सब का मन पसंद ध्यान के इंदर आध्यात्मी जीवन की धाइनी खुराक में और इस नए दिन में आप सब का स्वागत करते हैं हमारी ध्यान आयूप के ग्रंद पंद्रवत ध्याय में चल रही है जापर हमने पिछले ध्यान से लेकर आध्यान किया है तो आयज़ हमारी ध्यान को वाह से आगे बढ़ाते होए आयूप के ग्रंद पंद्रवत ध्याय का 17 वचिन से पढ़ते हुआ हमारी ध्यान को आगे बढ़ाएंगे मैं तुझे समझा दूंगा इसलिए मेरी सुन ले जो मैंने देखा है उसी कवर्नन में करता हूँ वही बाते जो बुद्धिमारों ने अपने पुर्गाओं से सुनकर बिना चिपाये बताये है के बलुनी को देश दिया गया था और उनके मद्धिमें कोई विदेशी आता जाता नहीं था दुस्टर जिवन भर पीड़ा से दड़ता है और बलातकारी की वर्षों की किंती टेराई हुई है उसके कान में डराना शब्ध गुसता रहता है कुशल के समय भी नाशक उस पर आपड़ता है उसे अंध्यार हमें से फिर निकलने की कुछ आशा नहीं होती और तलवार उसके गात में रहती है वो रोटी के लिए मारा मारा फिरता है कि कहीं मिलेगी उसे निश्चे रहता है कि अंध्यार के दिन मेरे पांस ही है संकड दर गटना से उसको डर लगता रहता है ऐसे राजा की नाई जो इदिके लिए तयार हो वे उस पर प्रबल होते है उसने तो इश्वरंग की विरुद हाथ बढ़ा है और सर्वेश एक्तिमान की विरुद वाताथ ठोकता है और सिरु उठाकर अपने मुटी मुटी डाले दिखाता हुआ गमड से उस पर धावा करता है इसलिए कि उसके मूपर चिकनाई चा गई है और उसकी कमर में चर्बी जमी है और वो वजाड़े हुए नगरों में बस गया है और जो घर रहने यूगी नहीं और घंडर होने को छोड़ गया है उनमें बस गया है वो धनी ना रहेगा और ना उसकी संपति मनी रहेगी और ऐसे लोगों की खेट की उपज़ भूमी की और ना जुटने पाएगी वो अंध्यार से भी कभी न निकलेगा और उसके डालिया आँकी लप्टे से जुलस जाएंगे और इश्वर की मुझे श्माच से वो उड़ जाएगा वो अपने को दोका देकर वेर्दबातों का वरुसा ना करे क्योंकि उसका बदलाद दोका ही होगा वो उसके निये दिन से पहले पूरा हो जाएगा उसके डालिया हरी ना रहेंगी दाकी नाए उसके कच्छे फल जड़ जाएंगे और इसके फूल जलपाई के विश्की से गिरेंगे क्योंकि बक्तिहिन के परिवार से कुछ बनना पड़ेगा और जो गूस लेते हैं उनके उपद्रा के पेट रहता है और अनर्दुत्पन होता है और वे अपने अंतर करण में चल की बाते करते हैं अयूप का गरन पंद्रावध्याई का 17 वचिन से लेकार 35 वचिन तक अर्दार आकरी वचिन तक हमने पड़कर सुनना है हमारी स्पटन में तेमानी अलिपेश को अयूप को उतर देता हुआ अयूप को उसका मुबंद कराता हुआ उसकी बुद्धी हिंता को उसकी अविवेकी को उसको जताता हुआ उसे समझाने के लिए और उसे दोशी साबित कराने के लिए प्रयास करता हुआ देखे हैं तेमानी अलिपेश की बाते उसके घाओं का कुरूता हुआ अर्थात आयूप किस कारण से अपने दंसे दनहीन हो जाता है एक दन्वान मनिशता कैसे वो गरीव हो गया है वो कंगाल हो गया है उसके संतान किस तरह से मर गये है वो अपने आपका बक्तिमान टेहराता है पर उसकी बक्तिना रही है वो दकपड करता है वो गूस लेता है उसकी तंबो में आग लग जाती है उसके बेट में उपदरो रहते है और वाहनत की बातों को उत्पन करता है अपने अंतकर में चल की बाते करता है इस सारी बाते कहते हुए अईब का बताने की कोशिश किया है जदाने की कोशिश किया है उन्ही अधर्मों के कारण उन्ही रह जल चुके हैं तेरी सारी संपती खत्म होचे हैं लुट चुके हैं थज लॉट चुके हैं नाश रुट चुके हैं तेरी सह Celt में और रहा जिस प्रकार खट दिखावा खरते हुए तो अपनी आपको सही ह्inea साच्छ में करने की कोशिश किया है या फिर उसकी मदब के लिए परमेश्व और उसकी सहाधा करतने है वो मुखव को लकर बाते करने लगता है आगे जया होता है अगले अधन में सारी बातों को देखेंगे लेकिन आसके लिए ये अपने आपको परमेश्वर構कातम सुम्मपन करते हुए परमेशों से इस प्रकार से हम प्राद ना करेंगे खास कर दो काम हम से दूर रखने के लिए पहला आयूप किदर हम किसी कारण से किसी प्रकार की परिक्षा में ना पड़े और को ऐसी नुपसान उपदर हम पर ना पड़े दूसरा आयूप के मित्रों के समान अगर किसी के सामने किसी की पास जाकर उन्हे सांतों न दीने के समय आया तो उनके में तुनंके समान को ऐसी बाते हम लोग ना करें हम किसी के गावं पर नमख डालकर उन्हें और धुकी करने वप्रयास कभी ना करें ऐसामन परमिशवर हमसे हमेशे दूर रखने के लिए आपने सिरूं को जुखाएंगे, आंगों को भन करेंगे, चोटी सी प्रात न करेंगे पिताब परमेश्वर हम फिर से एक बार आपकी इस्तुति करता हैं प्रशम सा करता हैं महीमा गौर आधर समान के साथ आपकी दिविसारिद में अपने आपका समर्पन करता हैं हम सब हमको परमेश्वर अपने दियाओ प्रपोजी मुलिवान वचनंग के लिए फिर से एक बाश्य करदा करते हैं इन वचनों के आदा प्रपोजी हमारी जीवान हो सके हम हमेशे परमेश्वर सचे अच्छे टेहर सके परमेश्वर किसी को दुख देने वाले है किसी के परमेश्वर आपने सुनकर हम सबको दियाओतर के लिए धनिवाद करते हुए प्रपोजी मस्य के नाम से इस परादन को मांगते हैं सुन और कबल कर पिता आमें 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 परमेश्वर का अनगर वरहाद निरंतर आपके उपर हो परमेश्वर के आत्म का विशेग आपके उपर हो अगवाई परमेश्वर निरंतर आपकी करते रहे हर संकर से उपद्रों से परमेश्वर आपको बचाया रखे हमारे सिदुआ और कामना के साथ आज की द्यानश के पर समाफ्त करते हैं, आप सुनते रहिए, सुनते रहिए, आद्याद्मी जीवन की दैनी खुराक, कल फिर में लेंगे, अपना ख्याल रखिए, अपनों को ख्याल रखिए, दूसरें का भी ख्याल रखिए, कब बलेसे हो.